चुनाव आयोग ने दिल्ली पुलिस के क्राइम ब्रांच के डीसीपी राजेश देव को नोटिस जारी किया है। शाहीन बाग में गोली चलाने वाले कपिल गुज्जर के बारे में चुनाव से पहले जानकारी देने वाले डीसीपी राजेश देव को आरोप ने आ, आयोग ने बिना कारण के सार्वजनिक बयान के लिए नोटिस जारी किया है। इसके साथ ही आयोग ने कहा है कि राजेश देव को चेतावनी जारी की जाएगी और यह सुनिश्चित किया जाएगा कि उन्हें दिल्ली चुनाव से संबंधित कोई कार्य नहीं सौंपा जाए। मंगलवार की शाम को दिल्ली पुलिस ने चुनाव से ऐन वक्त पहले एक अहम खुलासा किया था। शाहीन बाग में चल रहे प्रदर्शन के खिलाफ फायरिंग करने वाले शख्स कपिल गुज्जर के बारे में दिल्ली पुलिस ने कई जानकारी दी। क्राइम ब्रांच ने बताया कि कपिल और उसके पिता ने आम आदमी पार्टी को 2019 में ज्वाइन किया था। इसके बाद से दिल्ली की राजनीति काफी गर्मा गई है। इसके खुलासे के बाद से भाजपा के कई नेता इस मुद्दे को लेकर आम आदमी पार्टी पर हमलावर हो रहे हैं। तो आपको बता दें कि चुनाव आयोग ने दिल्ली पुलिस के क्राइम ब्रांच के डीसीपी राजेश देव को नोटिस जारी कर दिया है। शाहीन बाग में गोली चलने वाले कपिल गुज्जर के बारे में जो डीसीपी हैं और उन्होंने जो उसकी जानकारियां थी उसको सार्वजनिक कर दिया था। उन्होंने सभी के बीच सारी जानकारी रख दी कि जो कपिल गुज्जर है और जो उसके पिता है उन दोनों ने ही आम आदमी पार्टी को 2019 में ज्वाइन किया था। जैसे ही ये खबर बाहर आई उसके बाद से हर तरफ हलचल मच गई।